हेलो स्टूडेंट्स, O level के Web Designing paper के MCQ questions को सॉल्व करने का ये दूसरा वीडियो है और इस वीडियो में हम चैप्टर दूसरे और तीसरे के MCQ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो आपके पिछले एग्जाम्स में पूछे गए हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में चैप्टर दूसरे जो कि टेक्स्ट एडिटर से रिलेटेड है और चैप्टर तीसरा जो कि HTML से रिलेटेड है, तो इन दोनों चैप्टर से रिलेटेड जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ questions हैं और जो लास्ट एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं उन सभी MCQ questions को हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, the browser applies the feature of a tag until it encounters the dash tag. Browser किसी टैग की विशेषताओं को तब तक लागू करता है जब तक वो क्या टैग या क्या चीज़ नहीं मिल जाता है। तो अगर कोई टैग आप HTML में लगाते हैं तो वो टैग जहाँ से आप उसको ओपन करते हैं वहाँ से वो काम करना शुरू करता है और वो उतने लाइंस तक या उतने कंटेंट तक काम करता है जब तक उस टैग को आप बंद नहीं कर देते हैं। तो जब तक आप टैग को बंद नहीं कर देते हैं तब तक उस टैग की विशेषताओं को लागू करता है। ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा क्लोजिंग टैग। अगला क्वेश्चन है, जो इस HTML code है जो वेब पेज के कंटेंट के अपीयरेंस को कंट्रोल करते हैं। तो कोई भी वेब पेज पे क्या चीज़ें हमको दिखाई देना है और वो कैसे दिखाई देना है, ये कंट्रोल करने के लिए क्या होता है, तो ये चीज़ कंट्रोल करने के लिए HTML में टैग्स होते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है तो अगर इसमें आप बी टैग के अंदर लिखेंगे तो ये बोल्ड की तरह दिखेगा। अगर इसी कंटेंट को आप आई टैग के अंदर लिखेंगे तो ये इटैलिक फॉर्म में दिखेगा। तो ये जो कंटेंट है ये कैसे दिखाई देगा वेब पेज पे, ये कंट्रोल करते हैं ये टैग्स। तो इसका सही जवाब होगा टैग्स। अगला क्वेश्चन है, इसमें से क्या सही है। यहाँ पे अपने बोल्ड टैग को ओपन किया है, कंटेंट लिखा है, फिर बोल्ड टैग को ओपन किया है, इस टैग को आपने बंद नहीं किया तो ये गलत है। यहाँ पे आपने पहले टैग को बंद कर दिया है, ओपन बाद में किया है, तो ये भी गलत तरीका है। टैग को आपने ओपन किया है, कंटेंट लिखा है, फिर टैग को बंद कर दिया है, ये सही है। चौथे ऑप्शन को भी देख लीजिए, टैग आपने पहले ही बंद कर दिया है और यहाँ भी टैग को आपने बंद ही किया है। पहले हम टैग को ओपन करते हैं, ठीक है, फिर हम लिखते हैं कंटेंट और फिर कंटेंट लिखने के बाद टैग को हम क्लोज करते हैं। टैग को क्लोज करना दर्शाना है तो आपको एक स्लैश लगाना होता है, ये टैग को बंद करना दर्शाता है। तो जो सही जवाब है वो आप ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, what is the general syntax for inline image. Image को लगाने के लिए जो सामान्य सिंटैक्स है या लिखने का तरीका है वो इसमें से कौन सा है। जब भी आप कोई फ़ोटो लगाते हैं आपको IMG tag लगाना होता है।
और IMG टैग के अंदर कौन सा फोटो है ये बताने के लिए SRC एट्रीब्यूट लगाना होता है और उसके अंदर आपको उस फोटो का एड्रेस यानी URL देना होता है। फिर आपको फॉरवर्ड स्लैश लगाना है और उस टैग को बंद करना है। तो किसी भी इमेज को लगाने का ये तरीका होता है, लिखने का तरीका, ठीक है। इसमें से जो सही ऑप्शन है वो है ये लास्ट वाला। दूसरा वाला इसलिए गलत है क्योंकि आपने टैग को यहाँ बंद नहीं किया हुआ है, ठीक है। तो जो IMG टैग होता है ये एम्प्टी टैग होता है। एम्प्टी टैग में कंटेंट तो नहीं होता है, लेकिन कंटेंट अगर नहीं है तो टैग को उसी में ओपन और उसी में बंद करते हैं। तो जब उसी में आपको बंद करना है तो आपको ये स्लैश चिन्ह लगाना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे स्लैश चिन्ह लगा है जबकि यहाँ पे नहीं लगा है, तो ये वाला ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है, to create a link to an anchor you use the dash property in the tag. अगर आपको एक लिंक बनाना है जिसमें आप एंकर का यूज़ करते हैं तो आपको टैग के अंदर कौन सी प्रॉपर्टी का यूज़ करना होता है। तो एंकर ऐसे टैग्स को हम कहते हैं जो लिंक बनाने में इस्तेमाल होते हैं, और लिंक बनाने के लिए हमको जो लिखने का जो तरीका होता है वो सबसे पहले तो हमको एंकर टैग का नाम लिखना होता है, फिर लिंक का एड्रेस बताने के लिए HREF में उस लिंक का नाम लिखते हैं या एड्रेस का नाम लिखते हैं, फिर हम टैग को बंद करते हैं, ठीक है। तो एंकर टैग के साथ जो प्रॉपर्टी यूज़ होता है वो होता है HREF, ठीक है। HREF का पूरा नाम होता है हाइपरलिंक रेफरेंस, ठीक है। ये फुल फॉर्म याद रखिएगा, एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है कि HREF का फुल फॉर्म क्या होता है। अगला क्वेश्चन है, HTML टैग्स क्या होता है। HTML टैग्स को आप स्मॉल केस में भी लिख सकते हैं, कैपिटल में भी लिख सकते हैं, या आप मिक्स भी कर सकते हैं, तो सब काम करते हैं, ठीक है। तो ये केस इनसेंसिटिव होते हैं। इनसेंसिटिव का मतलब लोअर केस अपर केस कोई भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, which of the following path is supported by HTML। इसमें से कौन सा जो पाथ है या जो एड्रेस को लिखने का तरीका है वो कौन सा HTML द्वारा सपोर्ट किया जाता है या मान्य होता है। तो इसमें आप एब्सोल्यूट पाथ भी यूज़ कर सकते हैं और रिलेटिव पाथ भी यूज़ कर सकते हैं। तो सही जवाब होगा both A and B. Absolute और रिलेटिव पाथ क्या होता है, जैसे मान लीजिए हैं हम किसी फ़ोटो को लगा रहे हैं और उस फोटो को हमने ये नहीं बताया कि वो कौन से सर्वर पे है, कौन से फोल्डर के अंदर है, बस हमने उस फोटो का नाम लिख दिया ट्री डॉट जे पी जी। तो यहाँ पे मैंने ये नहीं बताया कि ये जो फ़ोटो, ये जो ट्री वाली फ़ोटो है ये किस सर्वर पे है या किस फोल्डर के अंदर है, ये मैंने नहीं बताया। तो ये होता है रिलेटिव पाथ। अगर आप कंप्लीट एड्रेस भी देते हैं तो वो एब्सोल्यूट पाथ होता है, तो वो भी वैलिड है और रिलेटिव वाला भी वैलिड है। तो इसका सही जवाब होगा बोथ।
अगला क्वेश्चन है, HTML का पूरा नाम क्या होता है? HTML का पूरा नाम होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ठीक है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज ये एक ऐसी भाषा होती है जिससे हम वेब पेज का लेआउट यानी स्ट्रक्चर बनाते हैं। अगला क्वेश्चन है, करेक्ट HTML टैग जो टेक्स्ट को बोल्ड करता है। तो किसी भी टेक्स्ट को बोल्ड करना है तो आप उसके लिए बी टैग लगा सकते हैं, या आप किसी टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए स्ट्रॉन्ग टैग का उपयोग भी कर सकते हैं। तो स्ट्रॉन्ग टैग से भी टेक्स्ट बोल्ड होता है और बी टैग से भी बोल्ड होता है। तो इसका सही जवाब होगा बोथ, बी नहीं होगा, यहाँ सी होगा। ठीक है, A and C. Which attribute is used to name an element uniquely? किसी भी एलिमेंट को एक अनोखा नाम देने के लिए हम कौन सा एट्रीब्यूट यूज़ करते हैं? यूनिक नाम ऐसे नाम को कहते हैं जो किसी और का ना हो। तो किसी एलिमेंट को अगर आप विशेष नाम देना चाहते हैं जो डुप्लीकेट ना हो, तो इसके लिए हम आईडी एट्रीब्यूट का यूज़ करते हैं। ठीक है, आईडी एट्रीब्यूट में जो वैल्यू दी जाती है वो किसी दूसरे एलिमेंट का नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, shortcut to duplicate the current line in Notepad plus plus. Notepad plus plus software में करंट लाइन को डुप्लीकेट करने का जो शॉर्टकट है, जैसे मान लीजिए लाइन नंबर 10 पे आप कोई टाइपिंग कर रहे हैं, उसी में आपका कर्सर रखा हुआ है, तो जो कंटेंट 10वें लाइन पे लिखा है वही कंटेंट आपको नीचे वाले लाइन पे भी चाहिए। तो आप उसी 10वें नंबर के लाइन पे control plus D shortcut use करेंगे तो वही कंटेंट आपको दोनों लाइन में मिल जाएगा। तो लाइन को डुप्लीकेट करना है, कंट्रोल प्लस डी शॉर्टकट का यूज़ करेंगे। अगला क्वेश्चन है, स्पेशल फॉर्मेटिंग कोड्स जो HTML डॉक्यूमेंट में यूज़ होते हैं कंटेंट को दिखाने के लिए। ठीक है, HTML डॉक्यूमेंट में जितने भी कंटेंट होते हैं उनको दिखाने के लिए जो कोड इस्तेमाल होता है उसको हम कहते हैं टैग्स। ठीक है, जैसे आपको पैराग्राफ दिखाना है तो पैराग्राफ का टैग है, फोटो दिखाना है तो फोटो का टैग है, फॉर्म बनाना है तो फॉर्म का टैग है, तो इसको हम कहेंगे टैग्स। अगला क्वेश्चन है, when should you use path along with file name of picture in IMG tag. IMG tag में किसी फोटो का नाम के साथ आप उसका पाथ कब यूज़ करोगे? हमने जैसे अभी इससे पहले बताया था कि आप फोटो लगा रहे हैं तो एसआरसी के अंदर आप सिर्फ उसका नाम लिख दीजिए। ठीक है, नाम लिखने से वो फोटो काम करेगा, वो दिखने लगेगा, लेकिन कुछ कंडीशंस होनी चाहिए। जैसे जिस HTML में ये कोड आप लिख रहे हैं वो HTML वाली फाइल और जो फोटो आप लगा रहे हैं वो फोटो दोनों एक ही जगह होनी चाहिए, तब ये नाम वाला तरीका काम करेगा। क्वेश्चन में ये कह रहा है कि फाइल के नाम के साथ आपको पाथ भी कब लिखना पड़ता है, तो पाथ हमको तब लिखना पड़ता है जब HTML वाली फाइल और इमेज वाली फाइल डिफरेंट लोकेशन पर हो, यानी एक जगह एक फोल्डर में ना हो, तब आपको ये तरीका इस्तेमाल करना पड़ता है, आपको पाथ तब लिखना पड़ता है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन देखिए, जब इमेज का लोकेशन और HTML file का लोकेशन अलग-अलग होता है तब आपको पाथ लिखना पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, वेब पेज एक फ़ोटो दिखाता है, तो फोटो को दिखाने के लिए कौन सा टैग यूज़ किया गया है? कोई भी इमेज हो उसको दिखाने के लिए हम IMG tag का यूज़ करते हैं और ये एक एम्प्टी टैग होता है, मतलब उसी में ओपन हो जाएगा और उसी में क्लोज हो जाएगा और कंटेंट नहीं लिखा होता है इसके अंदर, ठीक है। तो IMG क्या होता है? एक एम्प्टी टैग होता है। अगला क्वेश्चन है, पहला टैग किसी भी HTML document में कौन सा होता है? तो कोई भी HTML document में जो सबसे पहला टैग हम लगाते हैं वो HTML tag होता है। और HTML tag के अंदर दो टैग होते हैं, एक होता है हेड और दूसरा होता है बॉडी, ठीक है। तो सबसे पहले कौन सा टैग होता है? HTML tag. B वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, which tag inserts a line horizontally on your web page. आपके वेब पेज पे कौन सा ऐसा टैग है जो एक क्षैतिज लाइन बनाता है? तो कोई भी हॉरिजॉन्टल लाइन या क्षैतिज लाइन ड्रॉ करने के लिए HR tag होता है और HR का पूरा नाम होता है हॉरिजॉन्टल रूल, ठीक है। ये HR का पूरा नाम है, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा सही HTML है हाइपर लिंक लगाने के लिए? हाइपर लिंक लगाने के लिए सबसे पहले तो आपको एंकर टैग लगाना होता है, उसके बाद में आपको href के अंदर एक URL लिखना होता है जो लिंक ओपन होगा। फिर आपको यहाँ पे लिखना होता है कंटेंट, यानी कौन से टेक्स्ट पे या क्लिक करेंगे। फिर आपको उस टैग को बंद करना होता है। तो ये सही तरीका है लिंक्स को बनाने का। इसमें से आप जो सही ऑप्शन है उसमें आपको लास्ट वाला ऑप्शन सही दिख रहा होगा। दूसरा और तीसरा इसलिए गलत है क्योंकि href यहाँ पे नहीं लिखा है, ठीक है। तो href सिर्फ यहीं पे है, तो ये सही ऑप्शन है। इसमें आपने टैग को बंद नहीं किया है। तो ऑप्शंस को ध्यान से देखना है, एग्जाम में जितने भी क्वेश्चंस आते हैं उन सभी के ऑप्शंस को ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, फिर आपको आंसर्स देने हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा टैग किसी फॉन्ट के साइज को बड़ा दिखाता है, यानी थोड़ा लार्ज दिखाता है। तो किसी भी टेक्स्ट का साइज अगर आप उसको बड़ा दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास बिग टैग होता है, ठीक है। ये कंटेनर टैग है तो इसको ओपन और क्लोज आप दोनों करेंगे, तो बिग टैग ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, which is the correct syntax in HTML for creating a link on web page. Link को बनाने का सही तरीका क्या है HTML में? तो इससे पहले वाला क्वेश्चन भी आपने देखा था कि लिंक को बनाने के लिए सबसे पहले एंकर टैग लगाते हैं, href के अंदर लिंक का नाम लिखते हैं या एड्रेस रखते हैं, फिर कंटेंट होता है, फिर एंकर टैग को बंद कर देते हैं। तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब है।
अगला क्वेश्चन है, HTML file का सही एक्सटेंशन क्या है? एक्सटेंशन किसी भी फाइल के प्रकार को यानी टाइप को बताते हैं और HTML file में आप दो एक्सटेंशन यूज़ कर सकते हैं, एक डॉट HTML और एक डॉट एच टी एम। तो इसका सही जवाब होगा बोथ ए एंड सी। अगला क्वेश्चन है, which of the following is not an attribute of I M G tag. I M G tag में इनमें से कौन सा एक एट्रीब्यूट नहीं है, यानी आप इस टैग में कौन सा एट्रीब्यूट यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो ए एल टी आप यूज़ कर सकते हैं, एस आर सी यूज़ कर सकते हैं, बॉर्डर यूज़ कर सकते हैं, एच आर ई एफ नहीं यूज़ कर सकते हैं, वो लिंक्स में यानी कि एंकर टैग में इस्तेमाल किया जाता है। तो इन तीनों को आप लगा सकते हैं, इसको नहीं लगा सकते हैं। तो ये सही जवाब है। ए एल टी टैग टेक्स्ट दिखाने के लिए होता है। अगर सर्वर वो फोटो को नहीं ढूंढ पा रहा है या ब्राउज़र उस फोटो को नहीं दिखा पा रहा है, उसके इस स्थान पर एक टेक्स्ट दिखता है, वो ए एल टी एट्रीब्यूट का काम होता है। कौन सा फोटो दिखाना है तो वो इसके लिए एस आर सी होता है। फोटो पे बॉर्डर लगाने के लिए बॉर्डर एट्रीब्यूट होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? बॉडी टाइटल टैग को रखता है, हेड टैग के अंदर HTML tag होता है, HTML के अंदर केवल बॉडी टैग होता है और HTML के अंदर हेड होता है। तो स्ट्रक्चर कुछ इस तरह होता है, पहले HTML होता है, फिर उसके अंदर हेड होता है, हेड के अंदर टाइटल होता है, फिर हेड जब बंद हो जाता है तब बॉडी स्टार्ट होता है और बॉडी जब क्लोज हो जाता है तो HTML close होता है। टाइटल को मान लेते हैं कि मैंने यहीं पे बंद कर दिया था। क्या बॉडी टैग के अंदर टाइटल टैग है? नहीं। क्या हेड टैग के अंदर HTML है? हेड के अंदर HTML नहीं है। HTML के अंदर केवल बॉडी है। देखिए HTML के अंदर हेड भी है और बॉडी भी है, केवल बॉडी नहीं है। HTML के अंदर हेड है, तो HTML के अंदर हेड है, तो ये सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है, which of the following HTML tag will inserting a line break. तो अगर आपको वेब पेज पे एक खाली लाइन चाहिए, जैसे कंटेंट यहाँ लिखा है, फिर आपको एक लाइन का स्पेस चाहिए, फिर आपको उसके नीचे कुछ कंटेंट दिखाना है, तो ये जो लाइन का स्पेस है ये बनाने के लिए कौन सा टैग लगाते हैं? तो ये बनाने के लिए आपको बी आर टैग का यूज़ करना होता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following is correct to align H one tag to the right. H one tag को दाहिने साइड सेट करने के लिए इसमें से कौन सा सही तरीका है? अगर आप एच वन के अंदर ऐसे ही कंटेंट लिख देंगे तो वो लेफ्ट साइड ब्राउज़र के दिखेगा। आप पोजीशन एट्रीब्यूट लगाते हैं तो ये कोई एट्रीब्यूट ही नहीं है, तो ये काम ही नहीं करेगा।
अलाइनमेंट सेट करने के लिए अलाइन एट्रीब्यूट होता है, ना कि अलाइनमेंट एट्रीब्यूट। तो ये गलत तरीका है। अलाइन एट्रीब्यूट से आप उसकी पोजीशन को राइट साइड में सेट कर सकते हैं। तो सही जवाब होगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, we can write H T M L code using. हम HTML कोड को किसका यूज़ करके लिख सकते हैं? तो हम ब्राउज़र का यूज़ नहीं, मीडिया प्लेयर नहीं, टेक्स्ट एडिटर का यूज़ कर सकते हैं HTML कोड को लिखने के लिए। अगला क्वेश्चन है, HTML टैग्स घिरे होते हैं किस ब्रैकेट के द्वारा? कोई भी टैग आप लिखते हैं तो यहाँ पे जो ब्रैकेट का यूज़ कर रहे होते हैं इसको हम एंगल ब्रैकेट कहते हैं। HTML कौन सी भाषा मानी जाती है? तो HTML को हम मार्कअप लैंग्वेज कहते हैं। मार्कअप लैंग्वेज ऐसे लैंग्वेज होते हैं जो किसी डॉक्यूमेंट के लेआउट को या स्ट्रक्चर को बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, HTML टैग के ओपनिंग टैग को और भी किस नाम से जानते हैं या और भी क्या कहलाता है? तो ओपनिंग टैग को हम क्लोजिंग टैग तो नहीं कहते हैं, एंडिंग भी नहीं कहते हैं, पेयरिंग भी नहीं कहते, स्टार्टिंग टैग कहते हैं। तो कोई भी टैग जहाँ से ओपन होता है वहीं से वो स्टार्ट होता है, इस वजह से इसको हम स्टार्टिंग टैग भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, the software that can read and render HTML documents is. एक सॉफ्टवेयर जो कि HTML डॉक्यूमेंट्स को पढ़ सकता है और डिस्प्ले करा सकता है तो वो होता है ब्राउज़र। ठीक है, तो ब्राउज़र HTML डॉक्यूमेंट्स को पढ़ता है और हमको डिस्प्ले भी करता है। अगला क्वेश्चन है, किसी भी वेबसाइट का जो पहला पेज होता है वो क्या कहलाता है? किसी भी वेबसाइट का जो पहला पेज होता है वो cover page, home page, main page और मेनू पेज में से वो होम पेज कहलाता है। ठीक है, ये वो पहला पेज होता है जो किसी भी वेबसाइट को ओपन करने पर हमको दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन है, वेब का नेटिव प्रोटोकॉल कौन सा है? तो वो प्रोटोकॉल जो वेब पे मानक प्रोटोकॉल, ठीक है, तो नेटिव प्रोटोकॉल इसमें से वेब का HTTP है। कोई भी वेब पेज आप डाउनलोड कर रहे होते हैं तो वहाँ पे HTTP use होता है। अगला क्वेश्चन है, text editor works on the principle of. Text editor किस सिद्धांत पे काम करते हैं? टेक्स्ट एडिटर ये तो प्रोटोकॉल है, ये कैरेक्टर कोड है, ये भी रिलेटेड नहीं है, तो इसका सही जवाब होगा ये वाला। इसका पूरा नाम होता है what you see is what you get. आप जैसा टेक्स्ट एडिटर पे टाइपिंग करेंगे वैसा का वैसा ही आपको आउटपुट मिलेगा, तो उसमें कोई चेंजेस नहीं होता है। इस वजह से हम इसको ये प्रिंसिपल कहते हैं। तो इस वीडियो में आपने जितने भी MCQ क्वेश्चंस को सॉल्व किया है उसमें से कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपके पिछले एग्जाम्स में आ चुके हैं और कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके होने वाले जनवरी के पेपर में आ सकते हैं। तो इन सभी MCQ क्वेश्चंस को आप एग्ज़ाम देने से पहले ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो का वेट करिए, तब तक के लिए धन्यवाद।